आप लोगों के कहे पे उखड़ जाते हैं, लोग तो झूठ भी सौ तरह के खड़ जाते हैं। ऐन उस वक्त जब दोनों उस कोठड़ी में यूं बैठे थे, चंद मील दूर कारदास की कंपनी के टॉप फ्लोर की राहदारी में zumar एक बेंच पर बैठी थी। दोनों हाथों में कॉफ़ी के दो डिस्पोजेबल ग्लास थे। एक से वो कुछ सोचते हुए वक्फे वक्फे से खून भर रही थी, दूसरे का ढक्कन बंद था। निगाहें राहदारी में गुजरते लोगों पर जमी थी। दफातन वो खड़ी हुई क्योंकि दूसरी जानिब से hashim चलता आ रहा था। एक हाथ में एक ब्रीफ केस, दूसरे हाथ में पकड़े मोबाइल पे बटन दबा था। zumar के करीब वो रुका, पहले उसके पैर देखे, फिर नज़रें उठाई। वो बंद ढक्कन का ग्लास उसकी तरफ बढ़ाए हुए खड़ी थी। hashim खुलकर मुस्कुराया।
बगैर चीनी के।
ग्लास पकड़ते और उठाई zumar ने सर को हम दिया, बगैर चीनी के, और दोनों साथ साथ चलने लगे। वैसे आप तो शहर से बाहर गए हुए थे।
आप मुझसे समात पे गैर हाजिरी की बाज़पुरस करने नहीं आई, जानता हूँ। वो काम बताइए जो आपको इधर खींच लाया।
वो खून भरते हुए मुस्कुरा कर पूछ रहा था। दोनों hashim के ऑफिस की समेत जा रहे थे। कुछ देर के लिए मेरे साथ अहमर शफी का वकील बने बगैर बात कर सकते हैं आप?
मैं सुन रहा हूँ।
अहमर कितना काबिल भरोसा इंसान है।
काफ़ी हद तक।
hashim ने शाने उचकाए।
मेरे वालिद के साथ उससे काफ़ी अरसा काम किया, क्योंकि मैं उसे पसंद नहीं करता, मगर वो एक काबिल एतबार इंसान है। क्यों?
अब गौर से साथ चलती zumar को देखा।
क्या उसकी किसी बात पे भरोसा करने में आपको दिक्कत पेश आ रही है?
वो ज़रा सा मुस्कुराई। तो ऐसा शख्स है जिस पर एतबार किया जा सकता है।
हाँ, वो अच्छा लड़का है, मगर हुआ क्या है?
दोनों अब ऑफिस के दरवाजे के सामने खड़े थे। आप कॉफ़ी ख़त्म कीजिए। वो मुस्कुरा कर मुड़ गई तो hashim ने पीछे से पुकारा।
मैं इस मशवरे के बदले में ज़रूर कोई फेवर मांगूंगा।
आप कब बदला नहीं मांगते? वो रुके बिना आगे चलती गई।
वो टेप आपको कहाँ से मिली?
hashim ने अक में पुकारा। zumar बीच राहदारी में रुकी, एड़ियों पे घूमी, अचंभे से उसे देखा। कौन सी टेप?
आपकी और फारिस की कॉल जो अदालत में पेश की गई। saadi ने बताया वो आपने निकलवा कर दी थी।
घूंट भरते हुए गौर से उसके चेहरे को देखा। ये saadi ने कहा? वो हैरत ज़दा रह गई। hashim कदर चौंका, अब सुकेड़े।
क्या आपने नहीं निकलवा कर दी? क्या उसने झूठ बोला?
वो झूठ क्यों बोलेगा? जाहिर है मैंने ही निकलवा कर दी है, और कहाँ से निकलवाई है ये नहीं बताऊंगी, मगर मुझे हैरत है कि उसने आपको क्यों बताया। मैंने मना किया था। वो zumar थी, संभल गई और नापसंदीदगी से बात मुकम्मल करके पलट भी गई। hashim के तने असाब ढीले पड़े। अगर zumar के हाथ ऑडियो लगी है और उसके बावजूद वो फारिस को गुनाहगार समझती है तो फिर कोई मसला नहीं। वो भी ख्वामखा खावर की बात पे अभी तक अटका था।
सर झटक कर कॉफ़ी का ग्लास पकड़े वो अंदर की जानिब बढ़ गया। फसील जिस्म पे ताज़ा लहू के छींटे हैं, हुदूद वक्त से आगे निकल गया कोई। वो रात किस्से कारदार पे यूं उतरी कि अपने अंदर ढेरों खौफनाक भेद छुपाए हुई थी। दूर जंगल से जानवरों के बोलने की आवाज़ें, परिंदों की सहमी हुई चहकार और फिर हर सू तारी होने वाला मौत का सन्नाटा, सब उस रात में गुमसा हो गया था। लिविंग रूम में टीवी चल रहा था और hashim सोफे पे नीम दराज पैर मेज़ पे रखे टीवी स्क्रीन को देख रहा था। सोनिया उसके कंधे पे सर रख के तिरछी लेटी किसी किताब के सफ़े उलट रही थी। शेरीन जा चुकी थी और चंद दिन तक सोनी इधर ही थी और अब वो दोनों बाप बेटी वहाँ इकट्ठे बैठे थे, इस बात से यकसर बेखबर कि उनकी दाई समेत औरंगज़ेब और जवाहरात के कमरे के बंद दरवाजे के पीछे क्या हो रहा था। कमरे के अंदर मध्यम जर्द बत्तियाँ जली थीं। जवाहरात नाइट गाउन में मलबूस बेड के साथ खड़ी हैरान परेशान से एक फ़ाइल के सफ़े पलटा रही थी। बाथरूम का दरवाज़ा खुला था। अंदर तेज़ सफ़ेद रोशनी में औरंगज़ेब खड़े शेव बना रहे थे। उनको रात को शेव बनाने की आदत थी। ब्लेड गाल पे फेरते ज़रा वक्फा दिया और गर्दन मुड़कर जवाहरात को देखा जो हन्नूज़ शौक के आलम में फ़ाइल देख रही थी।
अब अपना मेलोड्रामा ना शुरू कर देना। मैं फैसला कर चुका हूँ और उसे नहीं बदलूंगा।
औरंगज़ेब उसे सफ़ेद पर्दा चेहरा उठाया और बेयकीनी से बाथरूम में खड़े अपने शोहर को देखा।
तुम ऐसा कैसे कर सकते हो? वो तुम्हारा बेटा है जिसने मुझे बेवकूफ़ बनाकर पैसे हथियाने की कोशिश की। कम से कम वो मेरा बेटा कहलाने के लायक नहीं।
तनफर से कहते रेसर झाग लगे गाल पे फेरा। जवाहरात के सफ़ेद चेहरे में सुर्खी उभरी और फिर शेरनी की आंखें भी लाल अंगारा होने लगी और दंदनाती हुई बाथरूम के दरवाजे तक आई।
तुमने उसके अकाउंट्स फ्रीज कर दिए, मैं चुप रही। उससे बात नहीं कर रहे, मैं चुप रही। मगर तुम उसकी कंपनी उससे वापस ले रहे हो, तुम उसको तलाश कर रहे हो। मैं इस पे चुप नहीं रहूंगी।
वो गुस्से से फनकारी थी।
अपनी मालूमात में मज़ीद इज़ाफ़ा कर लो।
आईने में खुद को देखते औरंगज़ेब ने थोड़ी बेरेसर फेरा।
मैं उसको यहाँ से भेज रहा हूँ, मुझे वो अपने इर्द गिर्द बर्दाश्त नहीं है। वो तुम्हारा बेटा है।
वो चिल्लाई। साउंड प्रूफ दीवारों ने तमाम आवाज़ें दबा लीं। बाहर लॉन्च में बैठे hashim और सोनिया बेखबर टीवी देखते रहे। बाथरूम के ऐन ऊपर बाथरूम की बालकनी में खड़ी पौधों को पानी देती मैरी एंजो भी बेखबर गुनगुनाती हुई पानी देती रही।
इसलिए उसे अब एक अरसा मेरे बगैर रहना होगा। खुद कमाएगा, खुद खाएगा। ये सज़ा है, ये इंतकाम है। तुम चाहो तो अपने बेटे के साथ जा सकती हो।
इस बात पे जवाहरात ने मुट्ठियाँ भींच लीं।
तुम हो कौन मुझे यहाँ से निकालने वाले?
वो सुर्ख आंखों से गुर्राई थी।
मैं इस घर का मालिक हूँ।
तुम एक एहसान फरामोश, बेहिस और घटिया इंसान हो। वो हलक के बल चिल्लाई थी। सांस बेतरतीब हो रहा था और आंखें लाल।
अपने काम से काम रखो और अपने बेटे से कहो कि कागजात पे दस्तखत कर दे, वरना मुझे दूसरे तरीके भी आते हैं।
तुम ऐसा नहीं करोगे। वो चौखट पे हाथ सख्ती से जमाए उसकी आंखों में आंखें डालकर गुर्राई।
hashim ऐसा नहीं होने देगा। मैं मालिक हूँ, hashim नहीं। तुम्हारे बेटे क्या, मैं तुम्हें भी हर शय से बेदखल कर सकता हूँ।
तुम्हारी सोच है। नफरत से उन्हें देखा।
नौशीरवान अब इधर नहीं रहेगा, मेरी तरफ से वो आज़ाद है। जैसे मैंने मेहनत करके कमाया वो भी कमा ले।
मेहनत? मेरे बाप के टुकड़ों पे पलने वाले हो तुम। ये सब मेरे बाप का था, तुम अपने साथ नहीं लाए थे। वो शदीद हकारत से उन्हें देख रही थी और औरंगज़ेब गुस्सा सब किए उसे देखते रहे। फिर असबात में सर को हिलाया।
मैं मज़ीद क्या कर सकता हूँ बताऊँ तुम्हें? मैं अलीशा को इस घर में ला सकता हूँ। बल्कि अच्छा किया तुमने फैसले में मेरी मदद कर दी। hashim तो वैसे भी उसकी फ़ीस देने का सोचे हुए है, वो इस फैसले से बहुत खुश होगा।
उसको मज़ीद इश्तियाल दिलाकर वो दोबारा आईने में देखते शेव करने लगे और चौखट में खड़ी नाइट गाउन में मलबूस जवाहरात का पूरा जिस्म जलकर भस्म हो गया। लब भींचे, गहरे गहरे सांस लेती, सुर्ख दुखती आंखें औरंगज़ेब पर जमाए खड़ी उस ज़ख्मी शेरनी के अंदर एक ज्वार बाटा सा बलने लगा। बरसों का दबा लावा उबलने लगा, इतना ज़्यादा कि उसके तेज़ होते तनफ़्फ़ुस की आवाज़ औरंगज़ेब को भी आने लगी। नज़रें मोड़कर उसे हकारत से देखा।
अपनी बदसूरत शक्ल लेकर तुम यहाँ से चली क्यों नहीं जाती?
कौन कहाँ जाएगा ये फैसला अब मैं करूँगी। नफ़रत से कहती वो पीछे हटी।
मैं सारी उम्र तुम्हारी हर बुरी बात बर्दाश्त करती रही, लेकिन तुम मुझे और मेरे बेटे को यहाँ से बेदखल करना चाहते हो। अब तुम देखो कि मैं क्या करती हूँ।
पीछे हटती गई, यहाँ तक कि ड्रेसिंग टेबल तक आ रुकी। वहाँ सामने उसका हेयर स्ट्रेटनिंग आयरन रॉड रखा था। वो कोई अकल और खर्च से बेगाना लम्हा था जब उसने रॉड उठाई और कमर के पीछे कर ली। फिर कदम कदम चलती बाथरूम की चौखट तक आई। औरंगज़ेब के आधे चेहरे पे अभी फोम था, गाल पे कोई कट लगा था जिसको साफ करने के लिए वो टिश्यू लेने नीचे झुका। तभी उनकी झुकी गर्दन के पीछे आईने में जवाहरात का चेहरा उभरा, नफ़रत और ग़ज़ब से भरी आंखों से पुर चेहरा। औरंगज़ेब टिश्यू उठाकर सीधे हुए तो ठटक गए, मगर जवाहरात ने पूरी कुव्वत से आयरन रॉड उनके सर की पुश्त पे मारी। वो लड़खड़ाए और दाईं जानिब जा गिरे। टाइल्स के फर्श पे पहलू के बल, कोने के बल एक कनपट्टी पे लगा और फिर सीधे हुए। जहाँ जवाहरात ने मारा था वो जगह फर्श से आ लगी। खून निकल निकल कर बहने लगा। जवाहरात हाथ में आयरन रॉड पकड़े उन्हीं नज़रों से उन्हें देख रही थी और वो उसके कदमों के पास बेयकीन से गिरे पड़े थे।
जाओ।
जवा।
अल्फाज अटक अटक कर निकले। दर्द से बोलने की कोशिश की, अपना हाथ उठाकर बढ़ाना चाहा कि वो उनको थामे, थाम कर उठाए, मगर वो चौखट पे खड़ी रही। लब भींचे शोला पार नजरों से उन्हें देखती। गरीबी में और अमीरी में, बीमारी में और सेहत में हम साथ रहेंगे, हत्ता कि मौत हमको जुदा कर दे। और वो उनके साथ ही खड़ी थी, मगर मौत अभी जुदा करने नहीं आ रही थी। गहरे गहरे सांस लेते औरंगज़ेब का खून निकलना रुक गया था। चोट शदीद थी मगर जानलेवा नहीं। उन्होंने हथेली के बल उठने की कोशिश की। जवाहरात चौंकी, फिर फ़ौरन पीछे हुई। वापस कमरे में आई, सोफे पर रखा कुशन उठाया, वापस औरंगज़ेब तक आई। उठने की नाकाम कोशिश और तकलीफ़ के एहसास से हाँफने लगे थे। उनके सर के करीब वो घुटनों के बल बैठी और कुशन हाथ में पकड़े उनके ऊपर झुकी। मुझे तुम्हारे साथ ये बहुत पहले करना चाहिए था। कुशन औरंगज़ेब के मुंह पे जमा कर दबाया, यूं कि आंखें कुशन से बाहर थीं और उन आंखों में बेपनाह बेयकीनी उमड़ आई। वो बेख्तियार अपने बेजान हाथों से उसकी उंगलियां हटाने की कोशिश करने लगे। चीखें, आवाज़ें सब कुशन के अंदर दब गया। वो चेहरा उनके कान के करीब ये कह रही थी, क्या तुम जानते हो मैंने और hashim ने तुम्हारे लिए क्या कुछ किया? हौले से कहते उससे कुशन मज़ीद ज़ोर से दबाया। मज़म्मत करते औरंगज़ेब उसके हाथ को पकड़े पाँव इधर उधर मार रहे थे। हमने वो किया था जिसका इल्ज़ाम फारिस को लेना पड़ा। hashim ने मरवाया था उन दोनों को। क्या तुमने सुना तुम्हारा भांजा बेगुनाह था? क्या तुमने सुना hashim ने किया था ये सब और मैं भी उसमें शामिल थी? क्या तुमने सुना?
औरंगज़ेब के पाँव साकित हो गए थे। जवाहरात के हाथों को हटाते हाथ भी ठहर गए थे। जवाहरात ने चेहरा उठाकर देखा। उनकी बेयकीनी और दुख से फैली आंखें साकित थीं। सांस निकल चुका था, मगर क्या आखिरी बात उन्होंने सुनी थी? क्या पहले सांस निकला था या पहले दिल ने सदमे से काम करना छोड़ा था? उससे कुशन हटाया। चूँकि उनके सर से निकलता खून फर्श पे दूसरी तरफ को जा रहा था, सो जवाहरात के कपड़ों पे खून का कोई निशान नहीं लगा था। वह आहिस्ता से खड़ी हुई। औरंगज़ेब की खुली आंखें, खुले लब और बेहिस्सो हरकत वजूद उसके कदमों में पड़ा था। एक हाथ में स्ट्रेटनर रॉड और दूसरे में कुशन लिए खड़ी जवाहरात के संगदिल चेहरे के रंग बदलने लगे। एकदम चौंक कर उससे इधर उधर देखा। वो बाथरूम में खड़ी थी। उसने अपने शौहर को कत्ल कर दिया था। उसका बेटा चंद कदम दूर दीवार के पार मौजूद था। ओह खुदाया! वो बिदक कर पीछे हटी। हरासा नज़रों से औरंगज़ेब की लाश को देखा। उसके चेहरे पे पसीना आने लगा था। ओह खुदाया, अब वो क्या करे? जवाहरात सीने पे हाथ रख के अपनी बेतरतीब धड़कनें सुनती कितनी देर दीवार से लगी खड़ी तेज़ सांसें लेती रही। बमुश्किल आसाब बेहतर हुए तो वो बाथरूम से निकली। कमरे के दरवाजे तक आई, उसे ज़रा सा खोला।
दर से बाहर सोफे पर बैठे hashim और सोनिया नजर आए। उसने जल्दी से दरवाज़ा बंद करके लॉक कर दिया। वो उसका हर मसला संभाल लिया करता था, मगर आज वो hashim को नहीं बुला सकती थी। उसे जो करना था खुद करना था। कुशन और आयरन रॉड औरंगज़ेब की लाश के साथ ही गिरे थे। वो तेज़ी से अंदर आई, खून के तालाब से पाँव बचाती। वो दोनों चीज़ें उठाई और ड्रेसिंग रूम की वार्डरोब खोली। ऊपरी खाने में पीछे करके उनको घुसाया। अलमारी बंद करके लॉक की और फिर मुड़ी तो बेड किनारे गिरी फाइल नजर आई, वो जो फसाद की जड़ थी। फुर्ती से उसको भी दराज से घुसाया। फिर आगे आई, ड्रेसिंग टेबल के आईने में अपना अक्स देखा। रेशमी गाउन कंधे से ढलक रहा था, चेहरा सफ़ेद था, बिल्कुल मुर्दा, और आंखें नहीं, उसकी आंखें नाकाबिले बयान थीं। उनकी कैफियत लिखी नहीं जा सकती। वो बाथरूम में दाखिल हुई, सिंक के ऊपर खड़े नल खोला, चेहरे पे पानी डाला, फिर उसे तौलिए से थपथपाया। कदरे सुकून आया। सिंक के मरमरी पत्थर पे हाथ रखे उससे नीचे देखा। औरंगज़ेब की खुली आंखों वाली लाश हनूज़ पड़ी थी। अब उसे क्या करना था? ये उसने नहीं किया था। ये सिर्फ और सिर्फ एक हादसा था और इसे हादसा कैसे बनना था। जवाहरात का दिमाग तेज़ी से काम करने लगा। उससे पहले बाथरूम के दूसरे दरवाजे को देखा जो पिछले बरामदे में खुलता था, और फिर वापस कमरे में आई। कमरे का भी एक दरवाज़ा पिछले बरामदे में खुलता था। जवाहरात ने उस दरवाजे की चटखनी गिरा दी और फिर से बाथरूम में आई। दरवाज़ा अंदर से बंद किया। ये इस तरह औरंगज़ेब ने लॉक किया होगा, फिर वो शेव बनाने लगे होंगे। उससे बड़बड़ाते हुए शेव के सामान को सिंक के स्लैब पे फैलाया। रेज़र औरंगज़ेब के हाथ से छुटकर नीचे जा गिरा था। उससे वो उठाकर उसके ठंडे हाथ में दे दिया। वो उनका चेहरा देखने से एहतराज़ बरत रही थी और शेव के दौरान उन्होंने नहीं देखा कि टूटी लीक हो रही है। कहते हुए सिंक के नीचे झुकी। वो नीचे से खुला था। उससे पाइप में रेजर से हल्का सा कट लगाया। पानी धार की सूरत टपकने लगा। वो उस तरफ जा रहा था जहाँ औरंगज़ेब का वजूद गिरा पड़ा था, और फिर वो पानी से फिसल गए। सर पे चोट लगी और बड़बड़ाहट रोकी। उसकी लाश एक तरफ से एहतियात से फलांग कर वो बाथरूम के दूसरे दरवाजे तक आई जो बरामदे में खुलता था। उससे सोचा कि एक आखिरी नज़र मुड़कर औरंगज़ेब को देखे, मगर वो पलटे बिना दरवाज़ा खोलकर बाहर आई और उसे एहतियात से अपने पीछे बंद किया। बाहर सर्द हवा हर सू चल रही थी। रेशमी गाउन को खुद पे लपेटे उससे इधर उधर देखा। इस तरफ CCTV camera नहीं थे, आसपास कोई मुलाजिम भी मौजूद नहीं था। वहाँ अंधेरा और सर्दी थी। नीचे फारिस की नेक्सी भी अंधेरे में डूबी दिखाई देती थी। जवाहरात से चंद कदम के फासले पे कमरे का दरवाज़ा था जिसकी चटखनी उससे अंदर से गिरा रखी थी।
सीने पे बाजू लपेटे सर झुकाए वो दरवाजे की तरफ जा रही थी जब मिसेस कारदार आवाज़ से वो करंट खाकर उछली, इधर उधर देखा, फिर गर्दन उठाई। ऊपर hashim की बालकोनी में पौधों को पानी देती मेरी झुकी खड़ी थी। आप इतनी ठंड में बाहर हैं, क्या मैं आपको शॉल ला दूँ? वो फिक्रमंदी से कहती पानी की बकेट रखने लगी। जवाहरात ने सफ़ेद पड़ते चेहरे पर बामुश्किल मुस्कुराहट लाने की कोशिश की। नहीं, मैं अंदर जा रही हूँ, ये पौधे देखने आई थी। बरामदे में कतार में रखे पौधों की तरफ इशारा किया। खामखा की वसाहत, मैंने इनको वक्त पे पानी दे दिया था। ओके, तुम ऐसा करो, औरंगज़ेब के लिए कॉफ़ी बना दो, वो अभी शावर लेंगे, सो 15-20 मिनट तक ले आना। और फिर बादिक्कत मुस्कुराई। सांस अभी तक अटका था। मैरी ने अस्वात में सर हिला दिया। औरंगज़ेब सिर्फ उसके हाथ की कॉफ़ी पीते थे। जवाहरात कमरे का दरवाज़ा खोलकर अंदर आई और फिर पुश दीवार से लगाकर आंखें बंद की गहरे सांस लेने लगी। मैरी ने कुछ नहीं देखा, मैरी ने कुछ नहीं देखा। उसे खुद को तसल्ली दी। फिर ड्रेसिंग टेबल की तरफ आई, स्टूल पे बैठी, स्पंज उठाया, चेहरे पे पाउडर किया, आंखों में मस्कारा और होंठों पे हल्की सी लिपस्टिक। मुस्कुराने की कोशिश की। क्या वो बेहतर लग रही थी या उसकी आंखें अभी तक खोखली दिख रही थीं? गाउन की डोरी कसी और मोबाइल उठाए वो बाहर निकली। hashim और सोनिया बदस्तूर उसी तरह बैठे थे। टीवी चल रहा था। hashim, मेरा जीमेल काम नहीं कर रहा, क्या तुम इसे फिक्स कर दोगे? मोबाइल फिक्रमंदी से कहते उसकी तरफ बढ़ाया। वो जो अभी माँ के चेहरे को देख भी ना पाया था, निगाहें मोबाइल पर झुका दी और उससे उसके हाथ से ले लिया।
क्या मसला है?
स्क्रीन पे उंगली चलाता देखने लगा। जवाहरात उससे करीब सोफे पे बैठी, टांग पे टांग जमाई, उंगलियां बाहम मिलाई, गोया उनकी लर्जिश रोकने की सही की। मेल सेंड नहीं हो रही, अपने अकाउंट की तरफ कुछ भेज कर देखो।
ओके।
वो टाइप करने लगा।
ये hashim है मॉम के फ़ोन से।
लिखा और अपने ईमेल पे भेजा।
चली गई, शायद कोई वक्ती एरर हो।
मुस्कुरा कर कहते मोबाइल उसकी तरफ बढ़ाया। जवाहरात ने बात दिक्कत मुस्कुराते उसे थामा और फिर से टीवी देखने लगा। तुम्हारी अपने डैड से कोई बात हुई?
शेरों के बारे में नहीं, मैं उनके गुस्से के ठंडे होने का इंतज़ार करना चाहता हूँ।
अलीशा के बारे में? वो सर तवक्कुफ़ के बाद अटक अटक कर कहने लगी। निगाहें टीवी स्क्रीन पर जमी थी।
तुम उसकी फ़ीस देने लगे हो, मुझे कोई एतराज़ नहीं। अपने डैड से एक दफ़ा खुलकर बात कर लो, क्या पता वो खुद भी दिल से यही चाहते हों और इसी बहाने शेरू को माफ़ कर दें।
बोलते हुए उसे लगा उसे गर्दन पे पसीना आ रहा है और शायद हथेलियों के अंदर भी। दिल भी धक धक कर रहा था। hashim आंखें टीवी पर जमाए चंद लम्हे खामोश रहा।
अब नहीं दे रहा फीस, ज़रूरत नहीं रही।
वो चौंकी।
क्यों? उसे पैसे के लिए जुर्म किया, पकड़ी गई, अब जेल में है और यूनिवर्सिटी जाने की ज़रूरत नहीं रही।
जवाहरात दम साधे उसे देखी गई। उसे यूं लगा आंसू आंखों से उबलने को बेताब थे, मगर उससे उन्हें निगल लिया।
I am sorry. Hashim ने बस सर को हम दिया और स्क्रीन की तरफ देखता रहा। वो दोनों कुछ नहीं बोले, हत्ता कि मेरी कॉफ़ी की ट्रे उठाए आई। सॉरी, मुझे देर हो गई, मेरे बेटे का फ़ोन आ गया था। वो आतन वसाहत देते कमरे की जाने पड़ी। कारदार साहब से कहना बाहर आ जाए, hashim ने उनसे कुछ बात करनी है। जवाहरात ने पुकारा, वो सहेला कर अंदर चली गई। चंद ही लम्हों बाद बाहर निकल आई। सर बाथरूम में है, मैंने कॉफ़ी टेबल पे रख दी है। जवाहरात ने हाथों की नमी मुट्ठी में छुपाते ताज्जुब से उसे देखा। अभी तक नहीं निकले, शायद शेप बनाने लगे हों। ओके तुम जाओ। और जैसे सर झटक कर खुद ही मुतमईन हो गई।
मैं उनसे अभी इस मौजू पे बात नहीं करना चाहता।
काफ़ी देर बाद वो बोला, देख हन्नूस टीवी को रहा था, मगर तुम्हें करनी चाहिए। वो नरमी से बोली तो hashim चुप रहा। चंद मिनट यूं ही बैठा सोचता रहा, फिर उठा।
ओके।
फिर औरंगज़ेब के कमरे की जाने पड़ा। जवाहरात का मेकअप से ढका चेहरा सफ़ेद पड़ने लगा। ज़ोर से सोफे की गद्दी मुट्ठी में भींची। सांस रोके hashim को अंदर जाते देखा। उसने दरवाज़ा खोला, कमरा खाली था। कॉफ़ी मेज़ पे धरी थी। इधर उधर गर्दन घुमाई। बाथरूम का दरवाज़ा बंद था। hashim वापस पलट आया। चौखट में एकदम वो ठहरा। जवाहरात उससे ही देख रही थी।
डैड कितनी देर से अंदर है? क्या अभी तक नहीं निकले?
वो बेख्तियार उठ खड़ी हुई। चेहरे पे डराती परेशानी छुपा नहीं सकी।
वो इतनी देर कभी भी नहीं लगाते।
hashim एकदम मुड़ा और बाथरूम के दरवाजे तक आया। उससे खटखटाया, पहले हल्का, फिर जोर से,
डैड, डैड, डैडी आप ठीक हैं?
जवाहरात तेज़ी से उस तक आई। औरंगज़ेब कपकपाती आवाज़ से पुकारा। hashim अब परेशानी से दरवाज़ा धड़धड़ा रहा था।
इस दरवाजे की चाबी किधर है?
नहीं, वो चटखनी चढ़ाते हैं अमूमन। वो अब ज़ोर से दरवाजे पे हाथ मारने लगा, साथ उनको पुकार भी रहा था। शोर सुनकर मेरी भागी चली आई।
डैड दरवाज़ा नहीं खोल रहे मैरी, तुम बरामदे वाला दरवाज़ा चेक करो, वो खुला है क्या?
वो ज़ोर से दरवाजे को बूट से ठोकर मारते हुए बोला। मेरी हक्का बक्का आगे बढ़ी कि
मैं वो दरवाज़ा देखती हूँ, तुम शेरू को बुलाओ। जाओ मैरी।
जवाहरात को कदरे चिल्ला कर कहना पड़ा। मैरी को समझ नहीं आया कि क्या करे, मगर चूँकि जवाहरात खुद बरामदे की तरफ जाने लगी थी तो वो फ़ौरन लाउंज में भागी। जवाहरात चंद ही लम्हे बाद वापस आ गई। वो दरवाज़ा भी बंद है, उससे झूठ बोला। hashim ने सुना भी नहीं। वो दीवानावार बाप को पुकारते हुए दरवाजे पे बूट मार रहा था।
डैड आप अंदर हैं? डैड।
और तभी शेरू भागता हुआ अंदर आया। मेरी भी उसके पीछे थी। तुम्हारे डैड? जवाहरात ने उसे सूरत हाल समझानी चाहिए, मगर आंसुओं ने गला बंद कर दिया। उसे समझने की ज़रूरत नहीं थी।
Daddy, daddy.
वो hashim के साथ उसी दीवानावार अंदाज से ऊंचा ऊंचा पुकारता दरवाजे को धक्का देने लगा।
खावर कहाँ है?
जवाहरात के पूछने पे मैरी बताने लगी, वो तो घर जा चुका है, उससे कॉल करूँ?
ज़रूरत नहीं है।
और जो आखिरी शख्स वो इधर चाहती थी वो खावर था।
Dad, dad.
उनको पुकारते हुए hashim ने पूरी कुव्वत से दरवाजे को ठोकर मारी तो चटखनी टूटी। वो उड़ता हुआ दूसरी जानिब जा लगा और अंदर को लुढ़कता hashim गिरते गिरते बचा और फिर उसे लगा उसके जिस्म से जान निकल गई है। फर्श पे खून था और चित गिरे खुली आंखों वाले औरंगज़ेब कारदार, उनकी आंखें बिल्कुल साकित थीं, चेहरा बेरंग। नौशीरवान बच्चों की तरह चीखता उनको पुकार रहा था और hashim वो बेदम सा घुटनों के बल नीचे बैठता चला गया। मैरी ने चीख रोकने को दोनों हाथ मुंह पे रख लिए, फिर निगाहें उठी बरामदे की तरफ के दरवाजे की चटखनी खुली थी। मैरी,
हॉस्पिटल, डॉक्टर, किसी को कॉल करो।
आंसू उबल उबल कर जवाहरात की आंखों से गिर रहे थे। मैरी का लम्हे भर को कुंडी पर उलझा ज़हन वहाँ से हटा और वो फ़ौरन बाहर भागी। जवाहरात ने सफ़ेद भीगे चेहरे के साथ अंदर कदम रखा। शेरू उनका चेहरा थपथपा रहा था, शायद वो रो भी रहा था, उनको बार बार पुकार रहा था और hashim बिल्कुल साकित सा उनके करीब बैठा था, उसके बेजान लुढ़के हुए हाथ को देख रहा था। जवाहरात कदम कदम चलती औरंगज़ेब के सर के करीब आ खड़ी हुई। उसके दोनों बेटे बाप पे झुके थे, दोनों में से कोई भी उसे नहीं देख रहा था। वो कदम कदम पीछे हटी, जैसे शौक को बेयकीनी से हट रही हो, यहाँ तक कि उसकी पुश्त पे बरामदे का दरवाज़ा आ गया। उसने नामहसूस अंदाज में हाथ पीछे किया, चटखनी लगाई, जिसकी आवाज़ शेरू के ज़ोर ज़ोर से बाप को पुकारने के शोर में दब गई और फिर वो आहिस्ता आहिस्ता चलती औरंगज़ेब के सर के करीब आई।
कोई यहाँ क्यों नहीं रहा मम्मी? किसी को बुलाएं, डैडी को हॉस्पिटल लेकर जाना है।
शेरू आस्तीन से आंखें रगड़ता कह रहा था।
ये क्या हुआ है डैडी को? He is dead Sheru.
Hashim ने बेजान सा कहते हुए बाप के हाथ को थामा। जैसे ही उनकी जिल्द को मिस किया, हर सू कर्ब सा फैल गया।
हम बाहर बैठे रहे, इतने करीब, और वो अकेले थे, वो फिसल गए
उससे इर्द गिर्द गिरे पानी को देखा
और हमें पता भी नहीं चला।
वो सुर्ख होती आंखों से कहता उठा और सहारा देकर बाप को उठाने लगा। नौशीरवान ने दूसरे कंधे से उन्हें थामा और लोग इसी दिन के लिए तो बेटों को मांगते हैं। मैरी वापस आ गई थी। hashim और शेरू औरंगज़ेब को बाहर ला रहे थे। मैरी की निगाहें सबसे पहले बरामदे के दरवाजे तक गई। चटखनी बंद थी, मगर उसने अभी तो देखा था कि, लेकिन सोचने की मोहलत नहीं मिली, क्योंकि जवाहरात जो बिलाखिर हर बोझ से आज़ाद होकर सारी कार्रवाई कामयाबी से अपने रंग में दिखाकर निढाल सी हो गई थी और शायद अपना तवाज़ुन बरकरार न रख सकी और गिरने को थी कि मैरी ने मिसेस कारदार चिल्लाते हुए आगे बढ़कर उसको थामा। हर शय से बेनियाज उसका ज़हन भयानक तारीकी में डूब रहा था और आंखों से पानी बराबर गिर रहा था। औरंगज़ेब, I am sorry. बेकरार तन्हाइयों का सिलसिला रह जाएगा, तेरे मेरे दरमियान बस एक खला रह जाएगा। नींद की कई किस्में होती हैं। जिस किस्म में इस वक्त जवाहरात डूबी थी वो बहुत तकलीफ़ दह थी और उससे जागना उससे भी ज़्यादा कर्ब आमेज़।
आंखें खोली तो वो अपने बेड पर मखमलीन लिहाफ में लेटी थी। पलकें झपका झपका कर इर्द गिर्द देखते वो कोहनियों के बल उठी। सर दर्द से फटा जा रहा था। पहले लगा वो सब ख्वाब था, मगर नहीं, हकीकत लम्हे भर में ही सामने नाचने लगी। वो कमरे में तन्हा थी, मगर यकीनन घर में बहुत लोग जमा थे। उससे पैर ज़मीन पर रखे साइड टेबल पर दवाइयाँ धरी थीं। उसे सुकून और our injection देकर डॉक्टर आफ्ताब मलिक ने सुलाया था। उनकी फैमिली डॉक्टर, सरकारी अस्पताल में हेड ऑफ डिपार्टमेंट, जिनको सबसे पहले बुलाया गया था। ये नाम ज़हन में आया तो चमक्का सा हुआ। वो झटके से उठ खड़ी हुई। खौफ और वहशत ने उसे अपने घेरे में ले लिया। डॉक्टर धोखा खा जाएगा क्या? शायद नहीं। बमुश्किल कदम कदम चलती हुई दरवाजे तक आई। ज़रा सा खोला तो बाहर hashim और हाविर खड़े नजर आए। वो आपस में बात कर रहे थे। अभी सुबह नहीं हुई थी और मैयत के घर आने वालों का इंतज़ाम खुले सब्ज़ाज़ार में था। जवाहरात ने दरवाजे के पीछे कान लगाकर सुना। हाविर कह रहा था,
मौत से पहले वो फेरोज़ हयात की पार्टी से आए थे। मुझे डर है उन्होंने सर को कुछ ड्रग्स ना पिला दी हों। हमें पोस्टमार्टम करवाना चाहिए ताकि अगर वो किसी और वजह से फिसले हों तो वो सामने आ जाए। मैं अपने बाप की लाश की बेहुरमती नहीं होने दूंगा।
वो स्याह कुर्ते और सफ़ेद शलवार में मलबूसा, आंखों में सख्ती थी मगर चेहरा ज़रा वीरान सा था।
सर, वो इतने कमज़ोर नहीं थे कि गिरें तो उठ ना सकें। डॉक्टर आफ्ताब खुद इसरार कर रहे हैं कि पोस्टमार्टम करवाना चाहिए, तो आपको करवाना चाहिए।
hashim ने अब की बार इनकार नहीं किया। उसकी खामोशी नीम रजामंदी थी। जवाहरात ने गहरी सांस ली और दरवाज़ा पूरा खोला। बाहर निकली तो उन्होंने चौंक कर उसे देखा। hashim फिक्रमंदी से आगे बढ़ा।
मम्मी, आप ठीक हैं?
नरमी से उसको शानों से थामा। हाविर ने अफसोस से ताज़ियत की। औरंगज़ेब कहाँ है? मना मत करना, मैं होश नहीं खोऊंगी। कुछ देर उसके पास बैठना चाहती हूँ। उससे भी उतनी नरमी से कहा कि वो उसे कंधों से थामे राहदारी में आगे ले आया। यहाँ एक बेडरूम में डॉक्टर आफ्ताब मैयत के हमरा खड़े थे। वो अंदर आई और मुलाज़मों को बाहर निकल जाने को कहा। hashim और मैरी समेत सब निकले और दरवाज़ा बंद कर दिया। तो वो औरंगज़ेब के सराहने खड़े जवाहरात डॉक्टर आफ्ताब की जानिब घूमी। वो दोनों अब अकेले थे।
तो आप कह रहे हैं कि पोस्टमार्टम करवाना चाहिए?
वो तीखी नज़रों से उन्हें घूरती एकदम फनकारी थी कि वो जो तस्सीयत करने लगे थे ताज्जुब से उसे देखने लगे।
जी, क्योंकि जो ज़ख्म उनके। तूबा याद है कौन थी?
डॉक्टर आफ्ताब को गोया लकवा हो गया। हक्का बक्का उसे देखने लगे। वो सीने पे बाजू लपेटे चुभती नज़रों से देखती उससे करीब आई। बिल्कुल मुकाबिल, यहाँ तक कि वाज़ेह महसूस होने लगा कि वो उनसे दराज कद थी।
तूबा आपकी बीवी के पहले शोहर से हुई बेटी थी। याद है आपने कैसे उसके साथ ज़्यादती की थी और मैंने उसे कवर अप करने में आपकी कैसे मदद की थी? आपकी बहुत सारी गुफ्तगू रिकॉर्ड है मेरे पास। क्या सुनवा दूँ आपके बच्चों को?
डॉक्टर आफ्ताब ने घबरा कर इधर उधर देखा, फिर परेशानी से उसके करीब आए।
मिसेस कारदार, वो मेरे और आपके दरमियान था।
तो फिर जैसे वारिस गाजी की पोस्टमार्टम रिपोर्ट आपने बदलवाई थी, वैसे ही ये रिपोर्ट भी मेरी मर्ज़ी की लिखी जाएगी।
समझ आ रहा है मैं क्या कह रही हूँ?
डॉक्टर आफ्ताब का सर खुद ब खुद अस्वात में हिला। वो कुछ बोलने के काबिल नहीं रहे थे। बाहर सब लोग बिखर चुके थे। hashim बरामदे में जा खड़ा हुआ था। सब ससार में बैठे लोगों के साथ बैठने को जी नहीं जा रहा था। वो वहीं खड़ा दूर पहाड़ों पे तुलू होता सुबह का सूरज देखने लगा।
hashim भाई,
वो कब उसके साथ आकर खड़ा हुआ उससे इल्म नहीं हुआ। saadi की पुकार ने पे चौंका। वो जैसे खबर मिलने पे ऑफिस के रास्ते से इधर आ गया था।
बहुत अफसोस हुआ मुझे। कैसे हुआ ये सब?
वो तासुब से पूछ रहा था और पसमुर्दा खड़ा hashim आहिस्ता आहिस्ता बताने लगा।
I am so sorry Hashim भाई, मैं समझ सकता हूँ जब आप दरवाज़ा तोड़कर अंदर दाखिल हुए होंगे और उनके नश देखी होगी तो कैसा महसूस हुआ होगा। farish Ghazi ने भी ऐसा ही महसूस किया होगा जब वो दरवाज़ा तोड़कर अंदर दाखिल हुआ था और उसके भाई की लाश पंखे से झूल रही थी। मैं समझ सकता हूँ।
और बहुत सादगी से कहते उसने hashim का कंधा थपथपाया। वो एकदम चौंक कर उसको देखने लगा। saadi के अंदाज में नहीं चौंका। उसने तो अंदाज नोट ही नहीं किया। बस बात दिल के अंदर तक चीरती हुई उतर गई। वो सारी तकलीफ फिर से याद आ गई। उससे गर्व से आंखें बंद कर ली।
Thank you saadi, आने का शुक्रिया। तुम्हारी बहन नहीं आई?
बात बदलने की कोशिश की।
नहीं, वो ऑफिस से सीधा इधर आ गया।
saadi ने बहाना कर दिया। अब क्या बताता कि जब से अलीशा का ख़त मिला था हाना चुप सी हो गई थी। ना किसी से बात करती ना हंसी। वो ज़रा इन मसलों से फारिग हो जाए फिर उसका मसला भी देख लेगा। उतरते सूरज को देखते हुए उसने सोचा था, जाने किसके लिए वाह है तेरा आगोश करम, हम तो जब मिलते हैं एक ज़ख्म नया लेते हैं। जेल की ऊंची चार दीवारी के अंदर उस खुले अहाते में वो दोनों किनारे किनारे चल रहे थे। अहमद मदम आवाज़ से कुछ कह रहा था और फारिस आंखें सुकेड़े गर्दन मोड़कर एक तरफ देख रहा था।
आपने सोचा है यहाँ से निकल कर क्या करेंगे गाजी भाई? तुमसे मतलब तो फिर इतना पूछ लें कि मैं यहाँ से निकल कर क्या करूँगा? तुम वही करोगे जो पहले करके इधर आए हो, फ्रॉड और जालसाजी।
उसे उसी खुश्क अंदाज से कहकर सर झटका। अहमद ने निहायत सदमे से उसे देखा।
मैंने सिर्फ
इंगिश्त शहादत उठाकर दिखाई।
एक दफ़ा ये हरकत की थी और दोबारा कभी नहीं करूँगा। तुम बिल्कुल करोगे। इंसान नहीं बदला करते, जो एक दफ़ा करता है वो दोबारा ज़रूर करता है।
साथ ही जूते से कंकर को ठोकर मारी।
इशफाक अहमद ने कहा था जो अच्छा इंसान सिर्फ एक दफ़ा गुनाह करे और फिर तौबा कर ले तो दोबारा कभी ऐसा नहीं करता। ये इशफाक अहमद ने नहीं कहा, तुमने अभी अभी खड़ा है।
इस साफ गोई पर अहमद ने नाराज़गी से उसे देखा।
इतने खुश क्यों हो रहे हैं? कारदार साहब की मौत का मुझे बहुत अफसोस है, मगर क्या तुम कुछ देर के लिए खामोश नहीं रह सकते?
वो छल्ला गया। अहमद ने हूँ करके मुंह फेर लिया, फिर लबों में कुछ बड़बड़ाया, फिर ज़रा की ज़रा उसका चेहरा तका कि बड़बड़ाहट का क्या रद्द अमल आया है, मगर वो नहीं सुन रहा था।
आपको उन पे अभी तक गुस्सा है?
सिर्फ अफसोस है, गुस्से वाले अटैचमेंट नहीं रही उनसे कभी। और शायद इस बात का भी दुख है कि वो आपकी बेगुनाही मालूम किए बगैर ही दुनिया से चले गए। पता नहीं।
वो उसी तरह बेजार सा कदम उठाता रहा। दोनों तब रुके जब राह में एक सिपाही आन खड़ा हुआ।
तुम्हारी मुलाकात है।
फारिस को इशारा किया।
कौन?
वो चौंका।
प्रोसिक्यूटर साहिबा।
उन दोनों ने बेख्तियार एक दूसरे को देखा। अहमद के लब में सुकड़े।
एक हफ्ते में दूसरी मुलाकात, ये चुड़ैल को इतना रहम कब से आने लगा?
मगर वो सुने बगैर बेतासुर और सख्त तासुरात के साथ चलता सिपाही के पीछे हो लिया। जब उसके सामने आकर कुर्सी पे बैठा तो अबरू तने थे, मगर आंखों की सख्ती में कमी थी। वो सफ़ेद लंबी कमीज़ के ऊपर स्याह मिनी कोट में मलबूस थी। सफ़ेद दुपट्टा शानों पे था और बाल कैचर में हाफ बंधे थे। निगाहें मेज़ पर रखे अपने बाहम मिले हाथों पे थी। लौंग की धमक बरसों बाद भी वैसे ही थी। वो बैठ चुका तो zumar नज़रें उठाकर उसके चेहरे को तकने लगी। वो सपाट मगर चुभती हुई निगाहें थी।
एक हफ्ते में दूसरी दफ़ा, इतना रहम कब से आने लगा आपको?
अहमद के अल्फाज सेंसर करके दोहराए। आंखें उसकी भूरी आंखों पे जमी थी।
पहले सुनने आई थी, अब बोलने आई हूँ। ध्यान से सुनना, क्योंकि जब मैं बोलूँगी तो आवाज़ बाहर तक जाएगी।
अल्फाज उसके लबों से अदा हुए और माहौल का तनाव बढ़ गया। फारिस की आंखों की नरमी मदम होती गई।
कहिए। तुमने कहा मैं तस्वीर का दूसरा रुख नहीं देखती। ये भी कहा कि मुझे बिल्कुल याद नहीं कि कभी मैं तुम्हारी टीचर थी। तुम गलत थे।
फारिस से गहरी सांस बाहर को निकाली। उससे इल्म हो गया था। वो जैसे ढेरों गुस्सा सब करती उससे घूरती कह रही थी।
जब वो तुम्हारा साइड किक मेरे पास आया तब मैं सिर्फ मशकूक हुई थी, मगर फारिस मैं तस्वीर का दूसरा रुख ज़रूर देखती हूँ। सो जब मुझे ये मालूम हुआ कि वो एक वफादार इंसान है तो ये भी पता चल गया कि अपने सेलमेट से दगा क्यों करेगा। तुम लोग जेल में कोई रॉयट्स प्लान नहीं कर रहे, तुम जेल तोड़ने जा रहे हो।
उसकी सुलगती निगाहें फारिस की आंखों के अंदर उतर रही थीं। वो सपाट चेहरा लिए खामोश रहा।
Don't worry, मैं इस मुमकिना जुर्म को रिपोर्ट नहीं करूँगी। मेरे लिए ज़्यादा अच्छा है कि तुम जेल तोड़ो और फिर से वही जुर्म करो जिसके लिए अंदर गए थे। पता है तुम क्या करोगे?
आंखें झुकी, मेज़ पे ज़ोर से हाथ मारा। दुखती आंखों से उसे तनफ़्फ़ुर से देखा।
दोबारा शादी करोगे और उस बीवी को भी मार दोगे। तुम सब वाइफ किलर्स की साइकी एक ही होती है, इसलिए तुम जेल तोड़ो ताकि सब जान लें कि तुम गुनाहगार थे, इसीलिए भागे।
वो चुपचाप उसे देखता रहा। कुर्सी पे पीछे को होकर बैठा, मुंह में कुछ छुपाते हुए। शायद कोई कागज़ का टुकड़ा था।
मगर तुम्हें ये प्लान किसी और के साथ मिलकर बनाना होगा, क्योंकि अहमद शफ़ी के खिलाफ चार्जेस प्रोसिक्यूशन ड्रॉप कर रहा है सबूत की अदम मौजूदगी की वजह से। सो वो जल्द रिहा हो जाएगा।
फारिस से कोई रद्द अमल नहीं दिया, बस उसे देखता रहा।
मालूम है क्या, इतने साल बाद पहली दफ़ा मैंने चंद दिन के लिए फ़र्ज़ कर लिया था कि तुम बेगुनाह हो। मैं तुम्हारा केस खुद लेने लगी थी। मैं तुम्हें प्रिज्यूम इनोसेंट ख्याल करके तुम्हारी तरफ की कहानी के हक में सबूत ढूंढने जा रही थी, मगर
और फिर उसकी आंखों में सदमा उतरा। नफरत से उसे देखती नफ़ी में गर्दन हिलाई।
मगर तुमने फिर मुझे इस्तेमाल किया। फारिस, तुम मुझे क्या समझते हो? मैं तुम्हारी टीचर थी, saadi की फुफ्फो थी, या कोई बेकार चीज़ जिसको तुम हमेशा इस्तेमाल करते जाओ? मेरा ये हाल कर दिया तुमने, क्या ये काफ़ी नहीं था जो तुम्हें रिहाई भी मेरे कंधे पे पैर रख कर चाहिए थी?
आगे होकर एक एक लफ्ज़ गुस्से से बोलती हुई zumar की आवाज़ बुलंद हो रही थी। आंखों में अब नमी भी उतरने लगी थी।
इस हरकत के लिए किसी भी प्रोसिक्यूटर या पुलिस अफसर को इस्तेमाल कर सकते थे तुम। क्या मुझे इस्तेमाल करते हुए उस लड़के को मेरे लिए पैगाम देते तुम्हें एक लम्हे को भी एहसास नहीं हुआ कि तुम बार बार एक औरत को इस्तेमाल कर रहे हो? तुम मुझसे चाहते क्या थे?
गुस्से से बोलते हुए एक आंसू आंखों से लुढ़क कर गाल पे जा गिरा। उसे खुद भी एहसास नहीं हुआ कि कोई आंसू गिरा है। वो तब भी चुप रहा।
और मालूम है इतनी देर से तुम्हारे सामने क्यों बैठी हूँ? तुम्हारे मुंह से सिर्फ माजरत सुनने के लिए। ये कहना इतना मुश्किल नहीं था फारिस, मुझे दोबारा इस्तेमाल करने के लिए, मेरी ज़िंदगी बर्बाद करने के लिए, मेरी सेहत तबाह करने के लिए। क्या तुम एक दफ़ा भी माफ़ी नहीं मांग सकते?
मेज़ पे ज़ोर से हाथ मारकर वो आगे को ही आंखें सुर्ख थक रही थीं।
ये कहना इतना मुश्किल नहीं था Faris. I am sorry Zumar, बस तीन अल्फाज से तुम एक दफ़ा मुझसे माफ़ी मांग कर देखते, तुम एक दफ़ा ये सारे झूठ बोलने के बजाय गिल्टी प्लीड करके देखते, मैं तुम्हारे साथ खड़ी हो जाती। मगर जो तुमने अब किया है ना, उससे तुम मेरे दिल में मौजूद अपना आखिरी नरम गोशा भी खो चुके हो। तुमने अभी अभी उस शख्स को गंवा दिया है जिससे अगर तुम्हारी बेगुनाही का यकीन हो जाता तो वो तुम्हारी सबसे बड़ी तरफदार बन सकती थी। मगर अब
पीछे होते हुए तनफ़्फ़ुर से उसे देखते नफ़ी में गर्दन हिलाई।
अब नहीं, अब मुझे तुम्हारे केस में ना गवाह बनना है और ना कुछ और। मैंने अपनी गवाही भी वापस ले ली है, इससे नहीं कि तुमसे हमदर्दी है, सिर्फ इसलिए कि मैं तुम्हारे साथ कोई वास्ता नहीं रखना चाहती, क्योंकि मेरा तुमसे कोई ज़ाती झगड़ा था ही नहीं। अगर होता तो तुम देखते मैं कैसे तुम्हें अंजाम देती हूँ, लेकिन नहीं।
सर झटक कर मेज़ पे सीधा हाथ मारा। वो चुपचाप बंद होठों से कागज़ चबाते उसे देखता रहा।
मैं तो एक इस्तेमाल की शय थी जिसके ज़रिए जब चाहो तुम अपना मतलब निकालो, और तुम्हें अभी भी कोई शर्मिंदगी नहीं।
ताज्जुब भरे सदमे से उसे देखती वो नफ़ी में गर्दन हिला रही थी।
फारिस, तुमने मुझे इस काबिल नहीं छोड़ा कि मैं कभी अपना घर बसा सकूं, कभी माँ तक नहीं बन सकती मैं।
उसका चबाता जबड़ा रुका, आंखों में चौंकने का तास्सुर उभरा, जिससे अगले ही पल वो छुपा गया।
मेरे कभी बच्चे नहीं होंगे, मेरा गम लिए मेरा बाप वक्त से पहले मर जाएगा, मगर तुम, क्या तुम अब भी माज़रत के तीन लफ्ज़ नहीं कह सकते? I am sorry Zumar, ये तीन लफ्ज़ बोलना इतना मुश्किल नहीं है, इससे कुछ नहीं बदलेगा। मैं अब कभी तुम्हारे साथ खड़े होने का नहीं सोचूंगी।
लेकिन शायद तुम्हारे लिए, ये तुम्हारे अपने लिए हो शायद।
तेज़ तेज़ बोलते उसका सांस चढ़ गया था, सो खामोश हो गई। वो कह चुकी थी जो वो कहने आई थी, और आवाज़ बाहर तक गई थी या नहीं, मेज़ के पार बैठे फारिस के अंदर तक ज़रूर गई थी। वो आगे को हुआ, हाथ बाहम मिलाकर मेज़ पर रखे और संजीदगी से उसकी आंखों में देखा, और फिर जब बोला तो एक एक लफ्ज़ ठहरा हुआ मगर मजबूत था।
मुझे अफसोस है जो आपके साथ हुआ। मुझे दुख है आपके वालिद आपका गम लेकर वक्त से पहले मर जाएंगे। मुझे बहुत अफसोस है कि आपकी ज़िंदगी तबाह हुई। बहुत सदमा है कि आप कभी अपनी फैमिली नहीं बना पाएंगी। बहुत ज़्यादा हमदर्दी है कि आपकी सेहत वक्त के साथ बिगड़ती चली जाएगी। मगर
वो ज़रा सा रुका, बिना पलक झपके उसकी आंखों में देखते कहा,
मैं farish Ghazi हूँ और farish Ghazi की अपनी नज़र में उसकी बहुत इज्जत है। So madam district prosecuting attorney साहिबा, मैं माफ़ी नहीं मांगूंगा।
चबा चबा कर अल्फाज अदा किए, हल्का सा नफ़ी में सर हिलाया, खड़ा हो गया, झटके से कुर्ते का गिरबान ठीक किया, आस्तीन पीछे फोल्ड किया। मुलाकात ख़त्म। वो सुलगती नज़रों से उसे देखती उठी, पर्स उठाया और बाहर निकल गई।
उसे बताया क्यों नहीं कि आपने बसारत साहब को ये सब कहने का कहा था? उसे नहीं, ये मेरी गलती थी।
जब वो वापस आया, सेल में दीवार के साथ बैठा था, तो सुलाखों के करीब खड़े अहमर ने पूछा। उसे अपनी रिहाई का सुनकर खुशी नहीं हुई थी, लैन गारत जाने का अफसोस ज़्यादा था। अपनी रिहाई वाली बात तो मजाक लगी थी।
और वो यकीन कर लेती, करे ना करे बताना तो चाहिए था। मैं सारी ज़िंदगी उसको अपनी सफाइयाँ नहीं दे सकता, इसका कोई फ़ायदा नहीं। वो जैसी है उसे रहने दो, उसने भी बहुत कुछ खोया है, कम अज़ कम जेल में तो नहीं है वो।
वो चलकर बोला,
कैद की मुख्तलिफ़ किस्में होती हैं, उसकी कैद और तरह की है। अगर उस कैद में उसका वाहिद रोज़न किसी को इल्ज़ाम देना और देते चले जाना है तो मुझे वो उससे नहीं छीनना चाहिए। कम अज़ कम उसके पास कोई है तो सही जिसको इल्ज़ाम दे सके। मेरे पास तो वो भी नहीं, और जब कोई ऐसा ना हो तो इंसान खुद को इल्ज़ाम देने लगता है। सो वो जैसी है उसे रहने दो।
वो मध्यम आवाज़ से सर झुकाए कह रहा था, मगर अहमद नफ़ी में सर हिलाता बहस करने लगा, लेकिन उसे सुन कौन रहा था। मौत से गुजर कर ये कैसी ज़िंदगी पाई, शाख शाख होता है वार का गुमान यारो। जवाहरात कारदार के कमरे में हीटर की गर्माइश थी। दोपहर में भी बंद पर्दों के बाइस अंधेरा लगता था। वो गर्दन तले फूले फूले तकिए रखे स्याह रेशमी लिहाफ में लेटी वीरान और बीमार दिखती थी। बाल कानों के पीछे और से हल्कों से मेसीन रोई रोई आंखें, मेकअप के बगैर पीला कमज़ोर चेहरा। वो थी भी स्याह लिबास में और वीरान आंखों से देख भी पर्दों की स्याही को रही थी।
saadi सामने कुर्सी पे घुटने मिलाकर बैठा फिक्रमंदी से उसे देख रहा था। वो उसकी तबीयत पूछने आया था, मगर वो सोती जागती कैफियत में बिल्कुल बेगानी दिखाई देती थी। दवाओं का असर शदीद था।
मिसेस कारदार, अल्लाह आपको अकेला नहीं छोड़ेगा, वो आपको संभाल लेगा। भरोसा करके देखें उस पर, आपका हर मसला वो हल कर देगा।
वो नरमी से समझा रहा था जब खिड़की को देखती जवाहरात के लब फड़फड़ाए। क्या तुमने वो डॉक्यूमेंट्री शो देखा है, मैं गारत कर आई प्रेडिटर? वो बोलते बोलते रुका, ज़रा सुलझा। और नेशनल जियोग्राफी या डिस्कवरी वगैरह कहाँ देखता था, वक्त ही नहीं मिलता था।
नहीं, मैं दरअसल
उस दिन उसकी किस लगी, वो मादा प्रेडिटर्स के बारे में थी। गारत गरों की मलका, मादा चीता। मुझे उससे बहुत रुलाया, मालूम है क्यों?
आप बताएं क्यों?
वो नरमी से आगे होकर सुनने लगा। वो गर्दन मोड़े खिड़की को देखती बोलती जा रही थी, गोया ऊंचा सोचने की कैफियत में हूँ। गारत गर जानते हो क्या होते हैं? प्रेडिटर्स, वो जानवर जो अपने से कमज़ोर का शिकार करते हैं। तुम लोग समझते हो भूख मिटाते हैं या आदत दोहराने को ऐसा करते हैं, मगर नहीं, मादा चीता ऐसी नहीं होती, क्योंकि नर चीता बेवफा जानवर है, अपनी माता को औलाद का तोहफा देकर छोड़ जाता है। मादा चीता अपने बच्चों को तन तन्हा पालती है। और उस रोज़ मैंने देखा उस शो में कि मादा गारत कर होना कितना मुश्किल है। पर्दे पे जमी उसकी आंखें गुलाबी पड़ने लगी, आवाज़ रोने लगी। वो अफसोस से उसे देखता रहा। वो अपने गम के बारे में बात नहीं करना चाहती, इसलिए दो तरह की बातें कर रही हैं। उसे यही लगा वो एक मादा चीता थी और उसके दो नन्हे बच्चे थे जिनके लिए शिकार उसी को ढूंढ कर लाना था। जानते हो, हर चीते का तवानाई का ज़ख़ीरा होता है। एक शिकार पकड़ने के लिए वो जितना भागता है उसके नतीजे में उसकी तवानाई आधी रह जाती है। वो भी अपने बच्चों को कचार में छोड़कर शिकार पे निकलती है, घात लगाती है, हिरन के पीछे भागती है। मगर खुदा का निज़ाम, हिरन जितना भाग ले तवानाई नहीं खोता, मगर वो तेज़ रफ्तार मादा चीता हिरन को दबोच भी लेती है, अपनी कचार में ले भी आती है, मगर आधी तवानाई खो चुकी होती है। निढाल है, बच्चे भूखे हैं, मगर इससे कबल वो हिरन के लाशे को खा सके एक बब्बर शेर आ जाता है, एक बड़ा गारत कर। उसने कर्ब से आंखें बंद की, दो आंसू निकल कर गालों पर लुढ़के। शेर गुर्राता है और वो मजबूर मादा पीछे हट जाती है। अगर ऐसा नहीं करेगी तो शेर उसके दोनों बच्चों पे झपट पड़ेगा और वो शेर का मुकाबला नहीं कर सकती। उसके सामने शेर उसका शिकार खा जाता है और वो अपने पंजे चाटती रह जाती है। सुधे चेहरे के साथ वो तलखी से मुस्कुराई। वो खामोशी से सुनता रहा। उसे इस कहानी में कोई दिलचस्पी नहीं थी, सिर्फ मिसेस कारदार की हालत गम में मुब्तला कर रही थी। hashim के साथ जो भी मसला था उसका, उसमें जवाहरात का तो कोई कसूर ना था। वो तो शायद जानती भी ना हो कि hashim ने वारिस को कत्ल करवाया था, और फिर वो तो उसकी दोस्त रही थी।
वो उसके पास आकर अक्सर बैठता था, बातें करता था। उसकी हालत से वो और क्या महसूस करता। अब उसकी आधी तवानाई ख़त्म हो चुकी है। उससे कल लाज़मी शिकार करना है ताकि वो तवानाई पूरी करे, वरना मर जाएगी और बच्चे उसके बाद भूख से ही मर जाएंगे। वो बात जारी रखे हुए थी। सो अगले रोज़ वो फिर निकलती है, हिरन के पीछे भागती है, उसे ज़्यादा बोझती है और उसे घसीट कर एक तन्हा गोशे में ले आती है। अपनी सारी तवानाई वो लुटा चुकी है। अगर ये हिरन भी कोई शेर या बड़ा गारत कर ले गया तो वो मर जाएगी। और सबसे तकलीफदेह बात, आज हिरन नहीं बल्कि हिरन का बच्चा शिकार किया है। वो इतना छोटा है कि उसे बच्चों को दे तो अपने हिस्से में चंद लुकमे ही आएंगे और वो मर जाएगी। तवानाई बराबर करने के लिए उसे ही अकेले खाना होगा, तो वो उसे बच्चों तक नहीं लेकर जाती, खुद खा लेती है। पलकें बंद की, आंसू मतवातर गिर रहे थे। बच्चे अभी भी भूखे हैं। अगले रोज़ वो फिर शिकार के लिए दौड़ती है। तवानाई कम है क्योंकि कल का हिरन छोटा था, सो आज वो एक बड़ा हिरन शिकार करती है। बिलाखिर अब उसके बच्चे और वो मिलकर उसे खाएंगे। वो हिरन का लाशा घसीट का कचार तक लाती है। तो उसकी आवाज़ कपकपाई, टिप टिप गिरते आंसू में रवानी आ गई। तो उसके दो नन्हे चीते वहाँ नहीं थे। वो लाशा वहीं छोड़ के आगे पीछे भागती है। बच्चे जंगली हयानास के नरगे में होते हैं। वो करीब आती है, हमला नहीं करती, झपटती भी नहीं है, सिर्फ गुर्राती है। ओए ही ना डर जाती है। मालूम है क्यों? क्योंकि मादा चीता की आंखों तले स्याह टीयर लाइंस होती हैं जो गुर्राते वक्त उसे बहुत बारोब और खौफनाक बनाती हैं। और फिर हयाना भाग जाती है और वो अपने बच्चों को वापस ले आती है। और तुम लोग समझते हो मादा चीते भूख के लिए ताकत के ज़ोम में शिकार करती है। ऐसा नहीं होता saadi, कोई अपनी खुशी से किसी का खून नहीं करता। अपने बच्चों के लिए, अपनी बका के लिए वो ऐसा करती है। और फिर सर तकिए पे गिराए उससे आंखें मुन्नी, आंसू टिप टिप गिर रहे थे। saadi अफसोस से लबों में मुट्ठी रखे उसे देखता रहा। जाओ saadi, मुझे अकेला छोड़ दो। उससे करवट बदली तो वो उठ खड़ा हुआ। कुछ देर बाद जब रात ने करवट बदली तो खुले दरवाजे से बाहर का मंजर दिखाई दिया। saadi मैरी एनजीओ के साथ खड़ा कुछ कह रहा था। उसकी बातें आम नवैयत की हैं, वो नहीं जानती थी। सिर्फ मैरी की मौजूदगी उसे बेचैन कर गई। वो क्या क्या बोल गई saadi के सामने। और अब जो मैरी ने कुछ बक दिया तो, अगर जो saadi ने वो 2 जमा 2 22 बना लिए तो। वो उठना चाहती थी मगर ख्वाब आवर अतवा का असर गहरा होता जा रहा था। उसकी आंखें बंद होती गईं, ज़हन डूबता गया और दिल डूब डूब कर उभरता रहा। उससे यकसर बेखबर saadi मैरी से उसकी माली की तज्ज़ियत कर रहा था। ख्वाहिश आरज़ू ही सही, हासिल ज़िंदगी सही, हासिल आरज़ू है क्या मदाम के सिवा। वो घर आया तो सन्नाटा सा था। सैम स्कूल गया था और अम्मी गालबन ने बने रेस्टोरेंट। हनीन ने उसका नाम रखा था और वो जानता था कि ये नाम अलीशा की कीचेन से मुतासिर शुदा था, मगर वो थी कहाँ। उसके कमरे में झांका तो वो बेड पे उकड़ू बैठी थी। सामने चंद कागजात पुरसा पुरसा हुए पड़े थे। वो अंदर आया, निगाहें उस वीरान वजूद से कागजात तक गईं। उसे जैसे बिजली का झटका लगा, तेज़ी से उन पे झपटा, टुकड़ों को उल्टा पुल्टा कर देखा।
ये किसने किया है? ये तो तुम्हारा एडमिशन फॉर्म था इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी के लिए।
पहला ख्याल सैम की तरफ गया था। आना साकत बैठी ही रही और परेशानी से सामने बेड पे बैठा।
हाँ ना, ये तुमने किया है। क्या हो गया है तुम्हें, बताओ मुझे।
नरमी से उसके सर पे हाथ रखा। वो जो बिस्तर की चादर को तक रही थी, आंखें उठाई। बिना ऐनक के वो छोटी लगती थी। मैं एडमिशन नहीं लूँगी, मुझे नहीं पढ़ना। आंसुओं से आंखें भर गईं।
हनीन, बस कर दो। अलीशा नहीं पढ़ सकी तो इसमें तुम्हारा कसूर नहीं है।
अब क्यों उससे गुस्सा चढ़ा था। मुझे नहीं पढ़ना भाई, मगर वो उसकी नहीं सुन रहा था।
वो अलीशा और hashim भाई का मामला था, तुमने कुछ गलत नहीं किया। तुम खुद को मुजरिम मत समझो हाना।
मैं मुजरिम हूँ, मैं गुनाहगार हूँ। आंसू उसके गालों पर लुढ़क रहे थे।
हाना, अलीशा को वो मिला जो उसने बोया। अलीशा ने।
क्या अलीशा अलीशा लगा रखी है आपने? बाहर में गई अलीशा। वो एकदम इतनी जोर की चिल्लाई के साथ ही बेख्तियार पीछे हटा। उसकी आवाज़ दर्द से फटने लगी थी। हर बात अलीशा की वजह से नहीं होती, ये मैं हूँ हनीन। उंगली से अपने सीने पर दस्तक दी। ये मेरे गुनाह है। कुछ था उसके अंदाज में, उसकी आंखों में कि वो चौंका। पहली दफ़ा उसे लगा कि वो अलीशा के लिए अपसेट नहीं है।
कोई और बात है फिर? क्या हुआ है हाना?
कतरे अलार्म्ड सा होकर वो उसका चेहरा खोजने लगा। हनीन के आंसू में रवानी आ गई। मैं कौन हूँ भाई?
तुम हाना हो, हमारे घर का सबसे प्यारा और ज़हीन बच्चा। तुम के कल्चर की दीवानी हो और
वो जल्दी जल्दी बताने लगा।
तुमने बोर्ड में टॉप किया है। तुमने।
उसकी आखिरी बात पे हनीन सर घुटनों पे गिरा कर रोने लगी। नहीं किया मैंने टॉप, नहीं ली मैंने पहली पोजीशन।
हनीन, क्या कह रही हो?
वो परेशानी से उसका सर थपक रहा था। उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था। उससे भीगा चेहरा उठाया, गीली आंखों से भाई को देखा। मैंने बोर्ड टॉप नहीं किया, मुझे गारत कर दिया उन कोरियन ड्रामों और फिल्मों ने। मैं तो इस साल पढ़ी भी ठीक से नहीं। उसका सर थपकता saadi का हाथ ठहरा। हैरत से उसने हाना को देखा।
क्या ओल फोल बोले जा रही हो?
मैंने बोर्ड में टॉप नहीं किया।
पागल हो गई हो क्या? पूरा शहर जानता है तुमने बोर्ड टॉप किया है। तुम्हारा रिजल्ट कार्ड, बोर्ड की तकरीब, अखबार में छपा रिजल्ट, वो सब सच था।
नहीं था वो सच। वो सोच से चीखी। मैंने चीटिंग की थी, सुना आपने? मैंने पेपर्स पहले से देख रखे थे।
उसे गोया बिच्छू डंग मार गया था। वो एक झटके से उठा, नफ़ी में सर हिलाता पीछे हुआ।
क्या बकवास है हाना, कोई चीटिंग करके टॉप नहीं कर सकता, कोई पेपर्स ही पहले नहीं देख सकता। तुम मेरे साथ, तुम कोई प्रैंक कर रही हो?
उसे अब भी लग रहा था वो एकदम हंसना शुरू कर देगी, मगर वो रो रही थी। मैंने देखे थे, सब पेपर्स देखे थे, मुझे मालूम था एग्जाम्स में क्या आना है, मगर वो अब भी नहीं समझ रहा था।
ऐसा नहीं हो सकता। तुम हैकिंग में कितनी भी अच्छी क्यों ना हो, तुम किसी बोर्ड का मेन फ्रेम हैक नहीं कर सकती। तुम कह क्या रही हो? पेपर्स तो बोर्ड के चेयरमैन तक के पास नहीं होते, इतनी सख्त सिक्योरिटी होती है।
वो नफ़ी में सर हिला रहा था।
पेपर सेट करने वालों तक को फाइनल पेपर का इल्म नहीं होता। बोर्ड का कोई अहलकार तक पेपर्स नहीं देख सकता सिवाय।
और यहीं पे वो अटका, बेयकीनी से हनीन को देखा। सवाए ऑफिसर कॉन्फिडेंशियल प्रेस OCP के। उससे भाई का फिक्रा मुकम्मल किया।
तुम मजाक कर रही हो, है ना?
बिल्कुल दंग सा खड़ा वो कपकपाती आवाज़ से पूछ रहा था।
OCP ईमानदार से ईमानदार शख्स को बनाया जाता है। मोअज़्ज़िज़, दयानतदार आदमी। कोई OCP ऐसा नहीं कर सकता। मुझे पता है तुम्हारे दोस्त के अब्बू OCP हैं जो स्कूल में थी तुम्हारे साथ, मगर OCP तुम्हें पेपर नहीं दिखा सकता।
वो अब भी ज़हनी तौर पे ये कबूल करने से इनकारी था। हनीन ने दुख भरी भीगी निगाहों से उसे देखा। क्या आप जानते हैं इंसान अपने ख़ानदान के लिए किस हद तक जा सकता है? और आंसू फिर से टिप टिप गिरने लगे। saadi बेदम सा बेड के परले किनारे पे बैठा, हनीन से काफ़ी दूर। उसकी शल सी नज़रें उस पर जमी थी। वो जो अपने घुटनों को देखती बता रही थी। हुमैरा के अब्बू OCP हैं, उन्हीं की वजह से हुमैरा हमारे बोर्ड से इम्तिहान नहीं दे सकती, जैसा कि असूल है। हुमैरा मेरे पास आई इम्तिहानों से 15 दिन पहले। ये वो दिन थे जब मैं शदीद दबाव में थी, आप बाहर थे और मैं सारा दिन रात के ड्रामे देखती, और ये डिप्रेशन होता कि पढ़ नहीं रही, पर किताबों में दिल नहीं लगता था। FSc के फर्स्ट ईयर में कसम से मैंने वाकई मेहनत की थी और बोर्ड में दूसरे हाईएस्ट मार्क्स से मेरे। अब मुझे पोजीशन लेनी थी, अना थी या अम्मी को खुश करना था। वो कहती अगर तुम फेल हुई तो तुम्हारा कंप्यूटर बंद कर दूंगी। ये माएँ गुस्से में हमें हमारी प्यारी चीज़ से दूर करने की धमकी क्यों देती हैं हमेशा। हथेली की पुश्त से गाल रगड़ा, सर झुकाए वो बोल रही थी और वो सांस रोके सुन रहा था। तभी हुमैरा मेरे पास आई, साथ में उसके अब्बू भी थे। मेरी कंप्यूटर स्किल्स की शोहरत दूर दूर तक थी। लड़कियां काम लेकर अक्सर आती हैं, मैं कभी करती हूँ कभी नहीं, बदले में कुछ नहीं लेती, बस तारीफ बहुत होती है। हुमैरा को भी काम था, उसकी बहन की मोहल्ले की किसी लड़की से दोस्ती हो गई थी। लड़के के पास उसकी वीडियो थी। अब्बू ने वहाँ शादी से इनकार करके एक मोअज़्ज़िज़ घराने में रिश्ता करवाया। महीने बाद उसकी शादी थी, मगर वो लड़का ब्लैकमेल करने लगा।
ऐन शादी के रोज़ वीडियो की तस्वीर बनाकर फंक्शन में बांटेगा, यही कहा था उससे। हुमैरा मेरे पास आई, दरख्वास्त की कि उस लड़के का सारा कंप्यूटर डेटा मिटा दूँ, कुछ करूँ। तो मैंने कहा कि वो अपने अब्बू को भेजे अकेले। अगली सुबह उसके अब्बू आए यहीं ड्राइंग रूम में। अम्मी स्कूल थी, मैंने उन्हें उधर बिठाया, उनकी बात सुनी। वो शर्मिंदा और बेबस नजर आते थे। बोले कि मैं क्या कर सकती हूँ। तो मैंने कहा, उसके आंसू ने सारा मंजर धुंधला कर दिया और उस धुंध में उसे एक पुराना मंजर उभरने लगा। उनका ड्राइंग रूम, सोफे पे बैठे उधेड़ उम्र मगर मोअज़्ज़िज़ शरीफ से फारूक साहब और उनके सामने सोफे पर टांग पर टांग जमा कर बैठी हनीन, ऐनक लगाए, बाल फ्रंट चोटी में बांधे, वो संजीदा और पुरसुकून नजर आ रही थी। मैं उसका मोबाइल और घर के तमाम कंप्यूटर्स वायरस डालकर इन्फेक्टेड कर दूंगी। फिर उसको पैगाम भेजूंगी कि जिस फ्लैश और सीडीज़ में तुमने वो सब डाल रखा है वो ख़राब हो चुकी हैं। हैरान होकर वो उनको बारी बारी चेक करेगा, यूँ हर शय इन्फेक्टेड हो जाएगी। चंद घंटों में उसका तमाम डेटा मिट जाएगा। ना सिर्फ ये बल्कि मैं उसके कंप्यूटर तक रसाई हासिल करके उससे मौजूद उसकी बहनों वगैरह की पिक्चर्स ले लूँगी, फिर उसके ज़रिए उसको ब्लैकमेल करूँगी कि अगर नाज़िया बाजी के बारे में किसी से एक लफ्ज़ भी कहा तो मैं उसकी बहनों की तस्वीरें फ़ोटोशॉप करके उसी के मोहल्ले में बांट दूँगी। उसके बाद उसकी मजाल नहीं होगी कि वो नाज़िया बाजी को दोबारा ब्लैकमेल कर सके। वो गोया सांस रोके सुन रहे थे। बामुश्किल सर बात में हिलाया।
बेटा, आप ये सब कर सकती हैं, वाकई नॉर्मल लोग तो।
मैं नॉर्मल नहीं हूँ, मैं हनीन हूँ। वो लहजे भर को रुकी, उनकी आंखों में देखा। मगर आपने ये जो सोचा है कि अगर मैं पकड़ी गई, ये साइबर क्राइम है, आखिर तो मेरा क्या होगा? बदनाम भी होगी और जेल भी होगी, ज़िंदगी तो बर्बाद हो जाएगी मेरी। सो अगर आपकी बेटी के लिए मैं इतना कुछ करने जा रही हूँ तो आपको भी मेरे लिए कुछ करना होगा।
जी बताइए, मैं क्या कर सकता हूँ?
वो आगे खोए। आप OCP हैं, आपके पास अगले महीने होने।
एक लफ्ज़ भी इससे आगे मत बोलना।
वो लाल सुर्ख होते एकदम खड़े हो गए।
सोचना भी मत कि मैं ऐसा कुछ करूँगा।
मैं बोर्ड टॉपर हूँ, मुझे पेपर्स ना दिखाएं तब भी दूसरी पोजीशन ले लूँगी। वो भी साथ खड़ी हुई, उनकी आंखों में आंखें डालकर सख्ती से बोली, मगर मुझे पहली लेनी है, ये मेरी इज्जत का मामला है।
मैं ऐसा कुछ नहीं करूँगा।
उंगली उठाकर सख्ती से तनबीह की। वो तलही से मुस्कुराई। तो फिर किसी और एक्सपर्ट के पास जाएं और उससे कहें उस लड़की का डेटा मिटा दे। मगर मेरा डेटा कैसे मिटाएगा? आप शायद भूल रहे हैं, वो वीडियो मेरे पास भी है। फारूक साहब बेयकीनी से झटका खाकर दो कदम पीछे हटे और उस वक्त भाई मुझे लगा कि मैंने उस शख्स को आधा मार दिया है।
उनको कायल करना आसान नहीं था, मगर वो मजबूर हो गए। मैंने उनका काम कर दिया और उन्होंने मेरा। मैंने ये भी कहा कि रिज़ल्ट आने तक नाजिया की वीडियो तल्फ नहीं करूँगी ताकि वो मेरी मुखबरी ना करवा सके। मुझे पेपर से दी उन्होंने और मैंने बोर्ड टॉप कर लिया। मुझे कोई गिल्ट नहीं हुआ। रिज़ल्ट वाले दिन उनको कॉल करके कहा कि वीडियो मैंने तल्फ कर दी है। उन्होंने जवाबन कुछ कहे बगैर फ़ोन रख दिया। इतने महीने गुजर गए मगर मुझे एक दफ़ा भी गिल्ट महसूस नहीं हुआ। जिसने वारिस मामू को कत्ल किया था उससे भी शायद एक दफ़ा तो दुख हुआ होगा। मैं तो उनसे भी बुरी निकली कि मुझे तो लगा मैं पेपर से के बिना भी दूसरी पोजीशन ले सकती थी, कोई जुर्म नहीं किया मैंने। मगर ये सच नहीं था। अलीशा के हथ ने मुझे बताया कि ये सच नहीं था। मैं अच्छे नंबर ले लेती, मर मर कर मेरिट पे आ जाती, मगर मैं टॉप कभी ना कर सकती क्योंकि मुझे उन कोरियन ड्रामों ने पढ़ाई से दूर कर दिया था। अलीशा के हथ ने मुझे बताया कि मैं कितनी बुरी हूँ। तब भी मैंने सोचा मैं फ़ारूक से माफ़ी मांग लूँगी और बस। सो अलीशा के हथ के बाद मैंने उनके घर फ़ोन किया तो उनकी बेटी ने बताया जिस दिन मेरा रिज़ल्ट आया था उस रोज़ मेरा फ़ोन सुनने के बाद उस स्टडी टेबल पर गए, अपना इस्तीफ़ा लिखा, दस्तखत किए और सर वहीं मेज़ पे रख दिया। हुमैरा उनको बुलाने गई मगर तब तक वो मर चुके थे। वो मर गए भाई। बरसों उस नाजुक ओहदे की दो धारी तलवार पे ईमानदारी से चले थे। उनको मैंने काट कर रख दिया। मैंने उस शख्स की जान ले ली। मैं कौन हूँ भाई, मैं कौन हूँ?
वो घुटनों पे सर रखे रोई जा रही थी और वो सामने बिल्कुल चुप बैठा था। बहुत देर बाद वो ज़रा संभली, सर उठाया, हथेली की पुश्त से गीला चेहरा साफ किया।
मैं अब एडमिशन नहीं लूँगी। हर गुनाह तौबा से माफ़ नहीं हो जाता। बड़े गुनाहों के बड़े कफ़ारे होते हैं। ये मत कहना मैं दोबारा इम्तिहान दे दूँ। मैं उन किताबों को दोबारा खोल भी नहीं सकती, पढ़ना तो दूर की बात है।
वो उन पुरसा पुरसा कागज़ों के मज़ीद टुकड़े करने लगी। फिर नज़रें उठाकर भाई को देखा, वो बिल्कुल चुप था।
कुछ तो कहें।
मुझे तुमसे कुछ नहीं कहना।
कहते हुए वो उठा और बेदम कदमों से चलता हुआ बाहर निकल गया। हनीन का सर मज़ीद झुक गया। वो बहते आंसुओं में रवानी आ गई। बड़े गुनाहों के बड़े कफ़ारे। किसरे कारदार पे सापह सरमा की ठंड और उनके अंदर समोए उतर रही थी। लाउंज की दीवार की खिड़कियों के पर्दे हटे थे। बाहर की रोशनी ने सारे लाउंज को रोशन कर रखा था। मुलाजिम कामों में लगे आ जा रहे थे। ऐसे में ऊंची खिड़की के आगे जवाहरात खड़ी थी। मगरबी तर्ज का स्याह घुटनों तक आता लिबास और स्याह टाइट्स में मलबूस, सीने पे बाजू लपेटे, दाएं हाथ की उंगलियों से बाएं कोने पे मुसलसल दस्तक देती। उसकी शेरनी सी आंखें बाहर जमी थीं, जहाँ सब्ज़ा ज़ार पे saadi चल कर आता दिखाई दे रहा था। आज औरंगज़ेब की वफ़ात को 7वां रोज़ था और इस दौरान वो कई दफ़ा जवाहरात का हाल पूछने आ चुका था, मगर उस आखिरी मुलाकात में वो जवाहरात का उसके सामने ओल फोल बोल देना,
वो उसका मैरी से बात करना, वो जवाहरात को अभी तक चुप रहा था। और फिर उसकी तीखी नज़रों में मज़ीद नागवारी उभरी। सब्ज़ाज़ार पे चल कर आता saadi दरमियान में रुका। मैरी जो ट्रे उठाई गुजर रही थी, उसके मुखातिब करने पे रुककर उससे बात करने लगी। जवाहरात को अल्फाज इतनी दूर से सुनाई नहीं दे रहे थे, पर उसकी बेचैनी बढ़ती जा रही थी।
क्या इसको अपने घर में चैन नहीं जो रोज़ चला आता है?
अक में नौशीरवान ने कहा तो वो चौंक कर पलटी। वो जेबों में हाथ डाले खड़ा नागवारी से खिड़की के पार saadi को देख रहा था।
अब मुझे बुरा भला मत कहिएगा कि मैंने आपके दोस्त की शान में गुस्ताखी कर दी।
saadi उकताए हुए अंदाज से हाथ उठा दिए कि वो डांट सुनने के मूड में नहीं है। जवाहरात चंद लम्हे उसे देखती रही, फिर मुड़कर खिड़की को देखा। नीचे खड़े saadi और मैरी जो महवे गुफ्तगू थे। मैरी कुछ कहे या नहीं, जो वो उस दिन खुद इतना कुछ कह चुकी वो भी ख़तरनाक था।
तुम ठीक कह रहे हो, इसे यहाँ हर वक्त नहीं आना चाहिए। तो फिर क्यों ना इसका इस घर में दाखिला बंद कर दूँ।
चमकती हुई आंखों के साथ मुस्कुराती वो शेरू की तरफ घूमी। 7 दिन बाद वो बिलाहिर संभली हुई पुरानी वाली जवाहरात लग रही थी। नौशीरवान ने हैरत से उसे देखा।
आप क्या करेंगी?
जो मैं करूँगी
वो तुम्हारे भाई को मालूम नहीं होना चाहिए, समझे?
नौशीरवान को चंद लम्हे लगे उसका मतलब समझने में, और फिर उसका सर खुद ब खुद अस्बात में हिल गया।
समझ गया।
मेरे साथ आओ। वो एड़ियों पे घूमी और तेज़ से इस कदम उठाती आगे चलती गई। उसका रुख बाहर की जानिब था। शेरू तेज़ी से पीछे लपका।